Hello friends, welcome back to study with Gyan Prakash. UPSSSC PET परीक्षा के लिए आज से आपके मॉक टेस्ट स्टार्ट हो रहे हैं और ये प्रश्न बहुत ही संभावित हैं, यानी कि प्रतियोगी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। जो लोग पेट की तैयारी कर रहे हैं वो लोग प्रतिदिन इस मॉक टेस्ट को लगाएं। अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए जैसे कि मुख्य सेविका हो गया या फिर आपकी जो अन्य परीक्षाएं होने जा रही हैं उसके लिए भी ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। तो ये TEST SERIES स्टार्ट करते समय मुझे बस कुछ लाइनें याद आ रही हैं और वो लाइनें हैं कि अभी कहाँ आराम बदा, अभी कहाँ आराम बदा, यह मूक निमंत्रण छलना है, अरे अभी तो मीलों मुझको, मीलों मुझको चलना है। तो जब तक हम अपनी मंजिल को प्राप्त नहीं कर लेते हैं आराम नहीं करना है, आराम नहीं करना है। UPSSSC PET की परीक्षा में समय बहुत कम बचा हुआ है। आप जानते हैं कि यह दो घंटे की परीक्षा होगी जिस पर आपकी बहुत सारी परीक्षाओं का जो भविष्य है वो निर्भर करेगा। दो घंटे का समय मिलेगा आपको परीक्षा में और इसका पूर्णांक है कितना, हंड्रेड, नकारात्मक अंकन भी होगा और प्रश्नों की संख्या रहेगी सौ। तो ये जो TEST SERIES आपके सामने है, सभी प्रश्नों के उत्तर दीजिए और बताइए कि कितने प्रश्नों के उत्तर आपके सही हुए। डेली आपको मॉक टेस्ट मिलते रहेंगे। इसके लिए शर्त बस एक ही है कि आप इस चैनल को Subscribe कर लें और बेल बेल आइकन को प्रेस कर दें। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारत में पेट्रोलियम का अग्रणी उत्पादक राज्य कौन सा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बताइए कि इसका सही आंसर क्या होगा। भारत में पेट्रोलियम का जो अग्रणी उत्पादक राज्य है उसका नाम आपको बताना है। और ये जो आंकड़े होंगे ये 2020-21 के मुताबिक मैं आपसे पूछ रहा हूँ, 2020-21 के मुताबिक, और इसका सही आंसर हो जाएगा राजस्थान। ऑप्शन सी करेक्ट है। राजस्थान जो है ये पहले स्थान पर है, इसके बाद गुजरात आता है दूसरे स्थान पर और तीसरे स्थान पर आता है असम। ये क्रम याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है UPSSSC PET परीक्षा के साथ साथ अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए भी। गंगा के मैदान की पुरानी कछारी मिट्टी क्या कहलाती है? बताइए कि गंगा के मैदान की जो पुरानी कछारी मिट्टी है वो क्या कहलाती है? भाबर, बांगर, खादर या फिर खोंडोलाइट। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि बागर। ठीक है, तो जो बागर मिट्टी होती है इसका जो रंग मिलेगा आपको वो पीला रक्ताभ भूरा होता है। ठीक है, तो ये बागर मिट्टी है गंगा के मैदान की पुरानी कछारी मिट्टी। अगला क्वेश्चन देखिए, बताइए कि रिंग ऑफ फायर का संबंध किस महासागर से है? ये प्रश्न आपने बहुधा देखा होगा और प्रतियोगी परीक्षाओं में ये प्रश्न बहुत सारे बहुत बार पूछा गया है, बहुत सारी परीक्षाओं में पूछा गया है। रिंग ऑफ फायर का संबंध किस महासागर से, बिल्कुल रट लीजिएगा। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कि प्रशांत महासागर। तो प्रशांत महासागर के जो किनारे हैं उसके चारों ओर छोटे-छोटे ज्वालामुखी हैं और ये अक्सर फटते रहते हैं, तो इसी वजह से इसे रिंग ऑफ फायर की संज्ञा दी जाती है। याद रखिएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है।
अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नांकित राज्य समूहों में कौन सा राज्य समूह है यहाँ पर जहाँ यात्री रेल डिब्बों का बड़ी मात्रा में निर्माण किया जाता है? ओडिशा और राजस्थान, तमिलनाडु और पंजाब, तमिलनाडु और ओडिशा, पंजाब और ओडिशा। इसका उत्तर बताइए क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट है। देखो पेराम्बूर पड़ेगा कहाँ पर? चेन्नई में, ये आपको बिल्कुल याद रखिएगा, पेराम्बूर में जो कि चेन्नई में है। और इसके बाद जो दूसरा ऑप्शन है पंजाब, पंजाब में कौन सा है? कपूरथला। तो ये भी आपको याद रखना है, कपूरथला भी, कपूरथला। ये दो स्थान है जहाँ पर यात्री रेल डिब्बों का बड़ी मात्रा में निर्माण किया जाता है। है ना अच्छा प्रश्न। चलिए आगे बढ़ते हैं। पृथ्वी का सर्वाधिक शुष्क क्षेत्र निम्नलिखित में से कौन सा है? पृथ्वी का सर्वाधिक शुष्क क्षेत्र निम्नलिखित में से कौन सा है? पैटागोनियन मरुस्थल, गोबी मरुस्थल, अटाकामा मरुस्थल या फिर थार मरुस्थल। सही जवाब इसका क्या होगा? ऑप्शन सी अटाकामा मरुस्थल इसका करेक्ट आंसर है। बता देता हूं आपको। और देखो यहाँ पर जो पैटागोनियन मरुस्थल है यह शीतोष्ण मरुस्थल है, ठीक है, जबकि शीत मरुस्थल में आता है गोबी मरुस्थल। अच्छा, गोबी मरुस्थल की जो लोकेशन है वो कई बार पूछी जाती है, तो याद रखना कि जो गोबी मरुस्थल है इसका जो लोकेशन है वो मंगोलिया और चीन में स्थित है। थार मरुस्थल, एक प्रश्न एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है कि वह कौन सा मरुस्थल है जहां पर सर्वाधिक आबादी वास करती है, तो ये थार मरुस्थल है। और ये भी याद रखना कि थार मरुस्थल दक्षिणी एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल भी है, ठीक है। भारत पाकिस्तान के मध्य सीमा रेखा का नाम बताइए, बहुत ही आसान प्रश्न है। भारत पाकिस्तान के मध्य जो सीमा रेखा है उसका नाम क्या है? तो देखो फ्रेंड्स इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी रेडक्लिफ रेखा। मैकमोहन रेखा, मैकमोहन रेखा ये भारत और चीन के बीच में है, ये याद रखना आप, इंडिया एंड चाइना के बीच में है। डूरंड रेखा जो है यह पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में है। अच्छा, मैनरहीन रेखा यह किन दो देशों के बीच में है? तो यह सोवियत रूस और फिनलैंड के बीच में है मैनरहीन रेखा। उम्मीद करता हूँ ये नया नॉलेज होगा आपके लिए, बहुत कम इसके बारे में लोग डिस्कस करते हैं, तो ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग जिसका नाम हो गया है N H ninety sixty six B, N H nine double six B यह किस झील के पास स्थित है?
यह सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग है N H nine six B. इसका जो पहले नाम था वो क्या था? N H forty seven A के नाम से जाना जाता था। इसको रीनेम किया गया है N H nine six B के रूप में। और यह किस झील के पास स्थित है? सही जवाब हो जाएगा वेम्बानाड झील, जो कि केरल में स्थित है। तो वेम्बानाड झील केरल के किस जिले में है? कोट्टम जिले में है। किस जिले में? कोट्टम। और याद रखिएगा कि N H nine double six B यह सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग है। सुमेलित कीजिए राष्ट्रीय पार्क हैं और स्थान, ये कहाँ कहाँ पर मिलेंगे आपको? केबल लामजाओ, डाचीगाम, मुदुमलई और कालाकाड। तो आपको बताना है कि इनकी लोकेशन क्या है। केबल लामजाओ मिल जाएगा आपको मणिपुर में, डाचीगाम मिलेगा श्रीनगर जम्मू कश्मीर में, मुदुमलई नीलगिरी तमिलनाडु में और कालाकाड तिरुनेलवेली तमिलनाडु में। तो ये याद रखना और जितने भी राष्ट्रीय पार्क हैं उनकी लोकेशन जरूर याद रखने का प्रयास करना, एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसमें सही कूट हो जाएगा ऑप्शन ए। विश्व का सबसे बड़ा समुद्र संरक्षित क्षेत्र कहाँ पर है? विश्व का सबसे बड़ा जो समुद्र संरक्षित क्षेत्र है वो कहाँ पर है? आर्कटिक में, ग्रीनलैंड में, उत्तरी पश्चिमी हवाई द्वीप में या फिर ऑस्ट्रेलिया में। तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उत्तरी पश्चिमी हवाई द्वीप में स्थित है विश्व का सबसे बड़ा समुद्र संरक्षित क्षेत्र है। इसके उत्तर में हो सकता है कि आपको कंफ्यूजन हो, क्योंकि इसके पहले यानी कि विश्व का सबसे बड़ा समुद्र संरक्षित क्षेत्र जो कि अब है उत्तर पश्चिमी हवाई द्वीप, लेकिन उत्तर पश्चिमी हवाई द्वीप से पहले क्या होता था कि ऑस्ट्रेलिया का जो ग्रेट बैरियर रीफ है, ठीक है, great barrier reef marine park, यह दुनिया का सबसे बड़ा समुद्र संरक्षित क्षेत्र था, लेकिन वर्तमान में उत्तर पश्चिमी हवाई द्वीप है। निम्नलिखित में किस स्थान पर राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण की स्थापना की गई है? बताइए, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण आपको कहां पर मिलेगा? ये मिलेगा आपको चेन्नई में। भारत में जैव विविधता अधिनियम 2002 में पारित हुआ था, आपको याद ही होगा। उसी के बाद एक अक्टूबर 2003 में, एक अक्टूबर 2003 में चेन्नई में राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण की स्थापना की गई थी। सर्वाधिक जैव विविधता किस घाटी में पाई जाती है? सांद घाटी, पूर्वी घाटी, फूलों की घाटी? बताइए। सही जवाब हो जाएगा इसका सांद घाटी। सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पर मिलती है? सांद घाटी में मिलती है और ये केरल में स्थित है, आप जानते ही हैं, पश्चिमी घाट केरल में यह स्थित है। सांद घाटी इसलिए क्योंकि यहाँ पर जो कीड़े वगैरह होते हैं वो ज़्यादा शोरगुल नहीं करते, तो ये सांद घाटी मानी जाती है।
कौन एक चिपको आंदोलन से नहीं जुड़ा है, ये प्रश्न बताइए। कौन सा एक है जो कि चिपको आंदोलन से नहीं जुड़ा है? तो चिपको आंदोलन शुरू हुआ था कब? 1973 में स्टार्ट हुआ था। कहाँ पर हुआ था? चमोली जनपद, जो कि वर्तमान में कहाँ पर है? उत्तराखंड में। तब यह यूपी में था। और इसमें सुंदरलाल बहुगुणा थे, कामरेड गोविंद सिंह थे, और इसके अलावा चंडी प्रसाद भट्ट और गौरा देवी भी शामिल थी, लेकिन मेधा पाटकर का नाम इसमें नहीं आता था। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि मेधा पाटकर। ये आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। फिर चलिए आगे बढ़ते हैं और हमारा जो अगला क्वेश्चन है उसको डिस्कस करते हैं। ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल कहाँ पर स्थित है? बताइए कि ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल जो है, अगर आपको देखना है तो आप कहाँ पर जाएंगे? ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया के दक्षिणी पूर्वी, पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया है तो उसके दक्षिणी पूर्वी तथा दक्षिणी ऑस्ट्रेलिया के पश्चिमी भागों में लगभग 500 मील तक पूर्व से पश्चिम को फैला हुआ एक बृहत मरुस्थल है ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल, यानी कि ये इसका ऑप्शन बी करेक्ट है, ऑस्ट्रेलिया। इसकी जो औसत ऊंचाई है वो 500 से 1000 फीट है और इस मरुस्थल के मध्य में कई खारे पानी की छोटी-छोटी झीलें भी पाई जाती हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रथम विश्व बाघ सम्मेलन कहाँ पर संपन्न हुआ था? जो पहला विश्व बाघ सम्मेलन हुआ था वो कहाँ पर संपन्न हुआ था? सही जवाब इसका है ऑप्शन डी, सेंट पीटर्सबर्ग। तो रूस के सेंट पीटर्सबर्ग में 2010 में पहले अंतर्राष्ट्रीय बाघ सम्मेलन का आयोजन किया गया था। इसका लक्ष्य बाघों के प्राकृतिक आवासों की रक्षा के लिए एक वैश्विक प्रणाली को बढ़ावा देना था और बाघ संरक्षण के मुद्दों के लिए जन जागरूकता और समर्थन को बढ़ाना था। प्रवाहित जल के कोरियालिस प्रभाव से विक्षेपण द्वारा किस प्रकार की भू आकृति का निर्माण होता है, ये बताना है आपको कि, कि किस प्रकार की तो ऐसी भू आकृति बनती है, इसको कहते हैं विसर्प, यानी कि ऑप्शन ए करेक्ट है। और कोरियालिसिस ये एक व्यक्ति थे और इन्होंने 1835 में एक प्रभाव यानी कि बल की खोज दी थी और इन्हीं के नाम पर इसे कोरियालिसिस बल भी कहा जाता है। तो इसकी वजह से क्या होता है कि ये जो आकृतियां बनती हैं प्रवाहित जल के कोरियालिसिस प्रभाव से विक्षेपण द्वारा जो भू आकृति बनती है यह विसर्प आकार की बन जाती है। बताइए कि भारत के किस राज्य में लाल पांडा पाया जाता है? लाल पांडा भालू के परिवार का सदस्य है, आप जानते ही हैं। लाल पांडा कहाँ कहाँ पर पाया जाता है? सही जवाब है अरुणाचल प्रदेश में भी, असम में भी, सिक्किम में भी और पश्चिम बंगाल में भी। सही जवाब इसका ऑप्शन डी है। लाल पांडा हिमालय की दक्षिणी चोटियों, दक्षिणी पश्चिमी चीन, असम, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम और पश्चिम बंगाल के जंगलों में मिलते हैं लाल पांडा।
भारत के किस राज्य का स्थानीय कीटभक्षी पौधा घटपर्णी है? घटपर्णी पौधा आपने देखा ही होगा। इसकी एक आकृति में बनाने का प्रयास करता हूँ। एक ऐसा पत्ता होता है जो कि आके ढक लेता है, फिर ये इसका मुंह हो गया और इस प्रकार से इसकी आकृति होती है और ये कनेक्ट रहता है अपनी जड़ों से। क्या होता है कि जब कोई इसमें लाल रंग का एक द्रव निकलता है जो कि मीठा होता है, पक्षी इसमें प्रवेश करता है, यह पत्ता आकर उसको क्या करता है, ढक लेता है और फिर वो क्या होता है कि पक्ष जो कीड़ा होगा वो इसी में एब्जॉर्ब हो जाता है। तो नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए ये पौधे जो कि होते हैं ना कीट, उसका भक्षण करते हैं। तो ये घटपर्णी जो है वर्तमान समय में आपको मिलेगा श्रीलंका और असम में। सही जवाब इसका ऑप्शन ए है, असम। ये पौधे जो होते हैं वो बेसिकली हर्ब होते हैं, हर्ब साग होते हैं और ये पौधे तंतुओं के सहारे ऊपर चढ़ते हैं। और बेसिकली क्या होता है ना कि आ, मतलब ये दलदली वर्ग यानी कि नेपेंथिस कुल का कीटभक्षी पौधा है। कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि यह किस कुल का पौधा है, तो याद रखिए कि इसका जो कुल है वो क्या है, इसका कुल है नेपेंथिस, नेपेंथिस ये इसका कुल है। इसको पिचर प्लांट भी कहा जाता है। बताइए कि निम्नलिखित नदियों को सुमेलित करिए। यहाँ पर कूट दिया गया है, आपको पहले सुमेलित करना है, देन आफ्टर. तो बात करते हैं लीना नदी के बारे में। लीना नदी कहाँ पर प्रवाहित होती है? रूस में, और आर्कटिक महासागर में गिरती है, यानी कि इसका सही जवाब ऑप्शन ए ही रहेगा। फिर देखते हैं टिग्रिस नदी, तो टिग्रिस नदी जो है यह फारस की खाड़ी में ही गिरती है। तुर्की में टोरोस पर्वत से निकलती है, ये भी याद रखना कि टिग्रिस नदी जो है ये तुर्की में पाई जाती है। आमूर नदी किस देश में है? चीन और रूस की सीमा बनाती है आमूर नदी। चीन और रूस की यह सीमा है जो कि प्रशांत महासागर में आकर गिरती है। और माही नदी के बारे में आप जानते ही हैं कि भारत में यह नदी कर्क रेखा को दो बार काटती हुई अरब सागर में आकर गिरती है। तो माही नदी कहाँ पर है? भारत में है। तो लोकेशन भी याद रखिएगा। और इस प्रकार के से इसका जो सही जवाब है वो ऑप्शन ए ही रहेगा। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करिए। सौर मंडल का जो लाल ग्रह है वो कहा जाता है मंगल को, यानी कि ए का फोर हो गया यहाँ पर। सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह जो है वो बृहस्पति है, ये बी हो गया। सौरमंडल सौरमंडल में सूर्य से दूसरे स्थान पर ग्रह जो है वो शुक्र है और निकटतम ग्रह कौन सा है तो बुध है। तो इस प्रकार से इसको आप आंसर करेंगे और इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए, ऑप्शन ए। बीसवां क्वेश्चन है, कौन दो भारतीय राज्यों की साझेदारी वाली झील है? और ये प्रश्न अगर आपको अच्छे लग रहे हैं, आपको लगता है कि ये प्रश्न यूजफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो एक बार लाइक जरूर कर दें और अपने दो, अपने दोस्तों के बीच शेयर भी प्लीज़। कौन दो भारतीय राज्यों की साझेदारी वाली झील है?
तो बताइए, ये काफ़ी अच्छा प्रश्न है, कौन दो भारतीय राज्यों की साझेदारी वाली झील है? इसका आंसर हो जाएगा पुलिकट। बताइए कि कौन कौन से राज्य पुलिकट झील की साझेदारी करते हैं, बताइए। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो देखो, जो पुलिकट झील है बेसिकली फ्रेंड्स, इसके बारे में अगर हम बताएं तो भारत की दूसरी सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। यह झील आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु राज्यों की सीमा पर अवस्थित है। तो ये जरूर याद रखना कि ये जो झील है ये आपको आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की जो सीमा है वहाँ पर आपको मिलेगी। श्रीहरिकोटा द्वीप इसे बंगाल की खाड़ी से अलग करता है। तो सही जवाब है पुलिकट। याद रखना, काफ़ी अच्छा प्रश्न है। भारतीय उपमहाद्वीप मूलतः किस विशाल भूखंड का भाग था? भारतीय उपमहाद्वीप मूलतः किस विशाल भूखंड का भाग था? Jurassic Park, Aryavart, Gondwana land या फिर अंगारा लैंड? सही जवाब है ऑप्शन सी। तो गोंडवाना एक बृहत महाद्वीप था जिसका अस्तित्व नौ प्रागजीव आज से 55 करोड़ वर्ष पहले से लेकर जुरासिक काल यानी कि आज से 18 करोड़ साल पहले तक था। यह पैंजिया का दक्षिणी भाग था, उत्तरी भाग को लारेशिया कहा जाता है। गोंडवाना लैंड का नाम एडुअरस सुयस ने भारत के गोंडवाना क्षेत्र के नाम पर रखा था। तो याद रखिए कि भारतीय उपमहाद्वीप मूलतः गोंडवाना लैंड का भाग था। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी। उत्तर प्रदेश के वन्यजीव विहार में कौन एक सही सुमेलित नहीं है? उत्तर प्रदेश का जो वन्यजीव विहार है उसके बारे में कौन एक सही सुमेलित नहीं है? महावीर स्वामी वन्यजीव विहार मिलेगा आपको ललितपुर में, करेक्ट है। पटना वन्यजीव विहार मिलेगा एटा में, करेक्ट है। और कतरनिया घाट वन्यजीव विहार लखीमपुर खीरी में मिलेगा, नहीं। इसके लिए आपको जाना पड़ेगा कहाँ पर? इसके लिए आप अगर जाएंगे बहराइच तो ये वहाँ पर आपको मिलेगा। स्थापना इसकी हुई थी 1976 में और ये वन्यजीव विहार जो है इसका विस्तार 410 वर्ग किलोमीटर तक है। विजय सागर पक्षी विहार मिलेगा महोबा में। तो ये सब याद रखना, ये सब इंपॉर्टेंट है। उत्तर प्रदेश में स्थित Maduadih Varanasi diesel locomotive work यानी कि इसको आप डीएलडब्ल्यू के नाम से भी जानते हैं, की आधारशिला किस राष्ट्रपति के द्वारा रखी गई थी? तो देखो मैं आपको सन बताता हूँ, तेईस अप्रैल तेईस अप्रैल उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में डीएलडब्ल्यू का निर्माण diesel locomotive works Maduadih Varanasi में तत्कालीन राष्ट्रपति कौन थे? Doctor Rajendra Prasad, option A correct है, के द्वारा जो है इसकी आधारशिला रखी गई थी। उत्तर प्रदेश के औद्योगिक संस्थानों में कौन एक सही सुमेलित नहीं है? उत्तर प्रदेश का जो औद्योगिक संस्थान है central potato research centre, आलू केंद्रीय आलू अनुसंधान केंद्र, यह मेरठ में मिलेगा, करेक्ट है। Indian veterinary research institute Bareilly में है। School of paper technology Saharanpur में है। National centre for agro forestry Ghaziabad में है, नहीं, कहाँ पर है? ये झांसी में है। तो सही जवाब इसका ऑप्शन डी है। एशिया को मानव सभ्यता का पालना कहा जाता है।
अब उत्तर तो मैंने आपको बता ही दिया। तो प्रश्न बनेगा कि किस महाद्वीप को सभ्यता का पालना कहा जाता है? तो एशिया को, ठीक है, ये याद रखना। और यूरोप को शांत प्रायद्वीप, प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप और प्रकीर्णित प्रायद्वीप भी कहा जाता है। किसको? यूरोप को। ये भी याद रखना कि शांत प्रायद्वीप के नाम से यूरोप को जाना जाता है, प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप भी इसे कहा जाता है। उत्तरी अमेरिका विश्व का तीसरा सबसे बड़ा प्रायद्वीप है और इसकी खोज 1942 में किसने की थी? कोलंबस ने की थी। तो फ्रेंड्स ये थे आज के 25 प्रश्न। एक प्रश्न मैं आपसे पूछूंगा और इसका उत्तर आप जरूर लिखिएगा। अगर उत्तर पता नहीं तो सर्च करिएगा, इससे क्या होगा कि दो चार नए फैक्ट आपको पता चल जाएंगे। प्रश्नों का उत्तर डिटेल में लिखिए और बाकी के लोग आ, उस प्रश्न को यानी कि जो उत्तर रहेगा उसको लाइक ज़रूर करेंगे और जो सबसे अच्छा यहाँ पर उत्तर रहेगा मैं उसको एक हार्ट भी दूंगा। तो प्रश्न होगा कि किस वायुमंडल में किस मंडल के होने से विश्व में संचार क्रांति संभव है? क्षोभ मंडल, संताप मंडल, ओजोन मंडल या आयन मंडल। Telegram channel study with Gyan Prakash से आप लोग जाके अभी जुड़ जाइए, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, या फिर टेलीग्राम को इंस्टॉल करके वहाँ पर जो ऊपर सर्च का बटन है उसमें लिखिएगा study with Gyan Prakash, channel आपको मिल जाएगा। यही लोगो लगा है जो कि आपके चैनल पर लगा है, तो ज्वाइन कर लीजिएगा। वेबसाइट है study with Gyan Prakash dot com, यहाँ पर जाकर इन प्रश्नों का आप मॉक टेस्ट लगा सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में रहेगा। मतलब ये कि जो प्रश्न यहाँ पर पढ़ाए गए हैं, अगर आप जानना चाहते हैं कि कितने प्रश्न आपको याद हुए तो इसका टेस्ट आप दे दीजिएगा। टेस्ट के लिए नीचे एक लिंक है, उस पर जाइए और फटाफट क्लिक करते चले जाइए, आपको पता चल जाएगा कि कितने प्रश्न आपको याद हो गए। Thank you so much, have a great day, जय हिंद।